Friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग fresnel biprism के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को नोट्स के साथ में, वर्किंग के साथ में, fringe width के साथ में डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं fresnel biprism क्या होता है। बाई प्रिज्म का मतलब ये होता है दो प्रिज्म। दो प्रिज्म को हम कुछ इस तरीके से लें और इसको बेस टू बेस ज्वाइन कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, एक सिंगल प्रिज्म। इसी को हम लोग fresnel biprism कहेंगे। इसकी खास बात यह होती है कि इसका एक एंगल 179 डिग्री का होता है। तो यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि एक ट्रायंगल में तीनों एंगल को अगर हम ऐड कर दें तो 180 डिग्री आना चाहिए। तो यहाँ पे एक एंगल जब 179 डिग्री का हो गया तो बाकी बचे हुए एंगल कितने के हो जाएंगे, 1/2 डिग्री, 1/2 डिग्री, तभी तो 180 डिग्री होगा। अब इस 1/2 डिग्री को हम लोग 30 मिनट भी लिख सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं 1 degree is equal to 60 minute, तो ये 30 मिनट और ये 30 मिनट का हो जाएगा। तो ऐसे हम लोग fresnel biprism का कंस्ट्रक्शन करते हैं। अब इसकी वर्किंग को समझते हैं। तो वर्किंग में क्या ये दिखाता है पहले ये जान लीजिए। fresnel biprism का यूज़ करते हैं इंटरफेरेंस दिखाने के लिए। इंटरफेरेंस आप जानते हैं कि जब दो वेव आपस में इंटरफेयर कर जाएं उसी को हम इंटरफेरेंस कहते हैं। तो इंटरफेरेंस ये कैसे दिखाएगा, इसको समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले सिंगल प्रिज्म का यूज समझ लेते हैं यहाँ पे शॉर्ट में। अब देखिए यहाँ पे, जैसे यहाँ पे जब लाइट जाती है प्रिज्म में तो वो क्या हो जाती है, डेविएट हो जाती है, कुछ इस तरीके से डेविएट हो जाती है जब प्रिज्म से इमर्ज करती है। तो यहाँ पे जब लाइट इमर्ज होके बाहर इस तरफ आ रही है तो यहाँ पे अगर कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है, यहाँ पे कोई व्यक्ति अगर खड़ा हुआ है तो उसको क्या दिखेगा कि भाई ये लाइट जो है लगभग यहाँ से आ रही है। कहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है। इस सोर्स को हम एस डैश मान लें। एक्चुअल में ये एस सोर्स से लाइट निकल के आ रही है, यहाँ पे आ रही है, लेकिन इस व्यक्ति को क्या लगेगा कि भाई ये लाइट जो बाहर आ रही है प्रिज्म से, ये एस डैश से आ रही है। अब इसको पढ़िए और समझिए। जब लाइट रे इंसिडेंट करती है ऑर्डिनरी प्रिज्म में तो रे जो होती है वो बेंड कर जाती है, हमें मालूम है, इसी को हम एंगल ऑफ डेविएशन कहते हैं। As a result the emerging out of the prism, जो रे इमर्ज कर रहा है प्रिज्म से वो अपीयर करेगा कि वो सोर्स एस प्राइम से आ रहा है, ना कि एस से। ये दिखेगा यहाँ पे हमको कि एस प्राइम से आ रहा है, जो कि हमारा एक तरीके से वर्चुअल सोर्स होगा, जो कि रियल सोर्स के एबव लाई करता है। ये देखिए रियल सोर्स है, ये वर्चुअल सोर्स है। तो हम लोग कह सकते हैं prism produce virtual image of the source, यानी कि ये, अ, सोर्स का एक वर्चुअल इमेज बना देता है, यानी ये वर्चुअल सोर्स बनाता है प्रिज्म। तो बाई प्रिज्म क्या करेगा, दो वर्चुअल सोर्स बना देगा। अगर बाई प्रिज्म है, देखिए यहाँ पे ये प्रिज्म है, एक ऊपर का भाग एक नीचे का भाग, तो ये क्या करेगा, दो सोर्स बना देगा। और हम लोग जानते हैं कि हमें इंटरफेरेंस के लिए दो सोर्स ही चाहिए होता है। अब देखिए यहाँ पे बाई प्रिज्म दो सोर्स बनाएगा, एस वन और S two. These two virtual source are image of the source S. इसी के वजह से ये क्या होंगे, कोहेरेंट होंगे, क्योंकि सेम सोर्स के इमेज बन रहे हैं तो ये कोहेरेंट होंगे, और दो कोहेरेंट सोर्स से ही हम इंटरफेरेंस प्राप्त कर सकते हैं। अब समझते हैं, जब हम सिंगल सो-, सिंगल प्रिज्म को समझ चुके हैं कि सिंगल प्रिज्म क्या करता है, एक वर्चुअल सोर्स को दिखाता है यहाँ पे। तो दो प्रिज्म होंगे तो दो वर्चुअल सोर्स बनेगा। अब पहले यहाँ पे इसको समझिए।
यहाँ पे हमने सोर्स लिया है। अब इस सोर्स से लाइट हमारे इमर्ज होगा, लाइट निकलेगा वेव फ्रंट के रूप में आगे बढ़ेगा। अब यहाँ पे ये इसको अगर हम डिवाइड कर दें तो ये हमारा अपर प्रिज्म है, ये लोअर प्रिज्म है। तो अपर प्रिज्म में क्या हो रहा है कि एक लाइट ऐसे गई ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ गई तो बेंड होके डाउनवर्ड आ गई। फिर दूसरी लाइट थोड़ी नीचे से गई है, नीचे से गई है तो बेंड होके और ज़्यादा डाउनवर्ड आ गई है, इस तरीके से। अब ये जो, ये जो हमारी लाइट गई है वो यहाँ पे खड़े हुए लोगों को क्या दिखेगा कि भाई ये जो है हमारे यहाँ से इस सोर्स से आ रही है। ये लाइट जो है, ये दोनों लाइट जो है वो किस सोर्स से आ रही है, इस सोर्स से आ रही है, एस वन सोर्स से आ रही है, ये दिखेगा। देखिए क्योंकि ये लाइट इस तरीके से आ रही है, अगर हम इसको यहाँ पे डॉटेड लाइन से बना दें तो ये लाइट हमें दिखेगा कि इस एस सोर्स से नहीं निकल रही है, हमें दिखेगा कि एस वन सोर्स से निकल रही है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख चुके हैं, एस सोर्स से लाइट जा रही है, इस तरफ हमको दिख रहा है कि एस प्राइम सोर्स से निकल रहा है जो कि ऊपर होता है वर्चुअल सोर्स। तो यहाँ पे भी देखिए कि दो लाइट इस तरीके से निकल के गई तो हमें दिखेगा कि ये एस वन सोर्स से लाइट निकल रही है। सिमिलरली यहाँ पे देखिए दो लाइट हमारी नीचे की तरफ गई और नीचे की तरफ जा रही है तो ये रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन होके ऊपर की तरफ चली जाएगी और ये रिफ्रैक्शन होके थोड़ी सी ऊपर की तरफ चली जाएगी। तो हमें क्या दिखेगा कि भाई ये लाइट, लाइट जो है वो इस सोर्स से आ रहा है, एक वर्चुअल सोर्स हमारा एस टू से आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो सोर्स हमारे एस वन और एस टू बन चुके हैं। इसी के वजह से हमारा कोहेरेंट होगा, क्योंकि ये दोनों सोर्स जो हैं वो कोहेरेंट होंगे, क्योंकि सेम सोर्स से निकले हैं, इसी सोर्स के वजह से दोनों सोर्स आए हैं तो कोहेरेंट होंगे और कोहेरेंट सोर्स की वजह से ही इंटरफेरेंस होगा। अब इंटरफेरेंस कैसे होता है आपको मालूम है, जब दो वेव आपस में इंटरफेयर करते हैं। तो यहाँ पे समझिए आप, देखिए ये लाइट इस तरफ गई है और ये लाइट डाउनवर्ड गई है। यहाँ पे ये जो, ये जो लाइट आ रही है वो इस तरफ गई है और ये अपवर्ड गई है, तो ये अपवर्ड और ये डाउनवर्ड गई है, इसी के वजह से क्या हो गया है, इंटरफेयर हो गया है। एस वन सोर्स का एस टू सोर्स के लाइट का इंटरफेयर हो गया है। देखिए एस वन सोर्स वाली लाइट नीचे जा रही है, एस टू सोर्स वाली लाइट ऊपर जा रही है। यहाँ पे आप समझिए एस टू सोर्स वाली लाइट ऊपर गई है, ये भी ऊपर गई है, ये एस टू सोर्स की लाइट हो गई, और ये एस वन सोर्स की लाइट ये देखिए ये नीचे की तरफ जा रही है, नीचे की तरफ। तो जब ऊपर और नीचे की तरफ जा रही है तो क्या हो रहा है, हमारा वेव इंटरफेयर हो रहा है, कुछ इस तरीके से इंटरफेयर हो रहा है। और यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, इंटरफेरेंस। क्या मिल जाएगा, इंटरफेरेंस। इस रीजन में हमको क्या मिल जाएगा, इंटरफेरेंस, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए दो इमेजिनरी सोर्स एस वन की लाइट इस तरफ आ रही है और एस टू की लाइट इस तरफ जा रही है। जहाँ पे दो सोर्स की लाइट इंटरफेयर होती है वहीं पे हमको क्या मिलता है, इंटरफेरेंस। और इस इंटरफेरेंस को आपको देखना है तो आप क्या करिए, स्क्रीन को प्लेस कर दीजिए। जब आप स्क्रीन को प्लेस करेंगे तो आप देखेंगे कि हमें स्क्रीन पे फ्रिंजेस मिल रहा है। क्या मिल रहा है, फ्रिंजेस। फ्रिंजेस का मतलब क्या होता है, एक डार्क एक ब्राइट, एक डार्क एक ब्राइट, एक डार्क एक ब्राइट लाइट का पैटर्न, उसी को हम क्या कहते हैं, फ्रिंजेस। तो इस तरीके से हमें स्क्रीन पे क्या मिलेगा, फ्रिंजेस मिलेगा। तो ये आपने समझा कि हमारे दो सोर्स इमेजिनरी सोर्स हैं और इन दोनों सोर्स के लाइट जब आपस में इंटरफेयर होते हैं तो हमें क्या मिलता है, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट। इंटरफेरेंस में हमें क्या मिलता है, फ्रिंजेस मिलता है। अभी हम इसका fringe width भी निकालेंगे। और ये जो ऊपर की तरफ हो रहा है वो क्या हो रहा है, मतलब यहाँ पे तो कोई इंटरफेरेंस नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखिए ये एस वन का है और ये एस टू का है। यहाँ पे भी हमें थोड़ा बहुत इंटरफेरेंस मिल सकता है due to diffraction. Due to diffraction यहाँ पे भी हमें थोड़ा बहुत इंटरफेरेंस मिल सकता है, लेकिन इंटरफेरेंस जो मेनली होगा यहाँ पे मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे हमारी लाइट इंटरफेयर कर रही है। ये आपने समझा। अब इसके fringe width को निकालेंगे। आपने डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट पढ़ा होगा, दो स्लिट जब हमारे होते हैं तो हमें क्या मिलता है, interference. Young double slit experiment में ये हमने पढ़ा है। सबसे पहले आप इसकी वर्किंग को समझ लीजिए, फिर हम fringe width निकालते हैं। तो यहाँ पे नोट से देखिए, a single wave front impinges on both prism. ये सिंगल वेव फ्रंट है, ये दोनों प्रिज्म पे जा रहा है, ऊपर वाले और नीचे वाले पे। टॉप पोर्शन जो है वेव फ्रंट का वो रिफ्लेक्टेड हो रहा है डाउनवर्ड। अब ये देखिए, ये दो, ये दोनों जो है वो टॉप पोर्शन है वेव फ्रंट के, ये ऊपर वाले, ये दोनों, एक दोनों, तो ये क्या कर रहे हैं, डाउनवर्ड की तरफ आ रहे हैं। ये देखिए थोड़ा नीचे की तरफ आया, ये भी नीचे की तरफ आया। And appear to have emanated from the virtual source S one. और ये हमें दिख रहा है कि एस वन से निकल रहा है, ये हमें दिख रहा है कि ये वेव फ्रंट कहाँ से निकल रहा है, एस वन से निकल रहा है। सिमिलरली लोअर सेगमेंट जो है फॉल कर रहा है वेव फ्रंट का, वो lower part of the biprism, और वो रिफ्लेक्ट होके कहाँ जा रहा है, अपवर्ड। कहाँ जा रहा है, अपवर्ड। ये देखिए अपवर्ड जा रहा है इस तरीके से। और हमें दिख रहा है कि वो वर्चुअल सोर्स एस टू से निकल रहा है। तो virtual source S, S one और एस टू जो होंगे वो परफेक्टली कोहेरेंट होंगे, क्योंकि वो एक सोर्स से ही निकले हैं, क्योंकि इसी सोर्स के वजह से ये दोनों एस वन एस टू आए हैं। तो सेम सोर्स के वजह से जब दो सोर्स बनते हैं तो वो क्या होते हैं, कोहेरेंट होते हैं। कोहेरेंट का मतलब क्या होता है कि जब दो वेव हमारे फेस में होते हैं, उनका क्रेस्ट उनका ट्रफ साथ में चलता है इस तरीके से। तो ये S one S two coherent होंगे तो लाइट वेव जो है इंटरफेयर कर सकते हैं। लाइट वेव अब क्या कर सकते हैं, इंटरफेयर कर सकते हैं in the region beyond the biprism. Biprism के पीछे ही तो करेंगे। अगर स्क्रीन को हम रख दें तो हमें इंटरफेरेंस फ्रिंजेस सीन करने को मिलेगा, देखने को मिलेगा। तो ये है इसकी वर्किंग। अब हमें समझना क्या है, हमें समझना है कि भाई ये हमारे डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की तरह ही काम करेगा, क्योंकि दो सोर्स हैं और हमें इंटरफेरेंस मिल रहा है तो डबल स्लिट की तरह ही काम करेगा। तो यहाँ पे एस वन एस टू दो स्लिट हमारे हो गए और इनके बीच की डिस्टेंस डी हो गई है। अब मान लेते हैं किसी पॉइंट पी पे स्क्रीन पे हमें निकालना है क्या, fringe width निकालना है। तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से दोनों पॉइंट से लाइट को लेकर जाएँगे और इस पॉइंट पी पे हमको निकालना है। तो इस पॉइंट पी पे क्या हो रहा है, अगर हम दोनों का पाथ डिफरेंस लेते हैं, मान लेते हैं एस टू पी हमारा है, एक एस वन पी है, दोनों का पाथ डिफरेंस लेते हैं, हमें एन लेमडा मिल रहा है, तो हमें मिलेगा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मतलब इस तरीके से, और हमें ब्राइट लाइट मिलेगा। क्या मिलेगा, ब्राइट लाइट। जब दो वेव हमारे स-, एकदम सेम फेस में होते हैं तो हमें मिलता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, और इसमें हमें कैसा मिलेगा, ब्राइट फ्रिंजेस। ये, ये पिंक वाला आप देख सकते हैं। और अगर हमारा S two P minus S one P कुछ इस तरीके से है कि हमें two N plus one lambda by two मिल रहा है, तो हमें मिलेगा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। ये हम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं young double slit में। तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलेगा, और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में फेस क्या होता है, 180 डिग्री शिफ्ट हो जाता है, ये इस तरीके से होता है।
इस तरीके से 180 डिग्री शिफ्ट हो जाता है फेस। तो यहाँ पे डिस्ट्रक्टिव मिलेगा। ये वाइट वाला पोर्शन जो देख रहे हैं ये वाइट नहीं बल्कि डार्क मान लीजिए इसको, तो ये हमें मिलेगा डार्क फ्रिंज यहाँ पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में। अब fringe width निकालना है तो fringe width क्या होता है, ये जो इसकी विड्थ है, ये आप जो फ्रिंज देख रहे हैं इसकी विड्थ है, इसको हम बीटा से डिनोट करेंगे और बीटा is equal to क्या होगा, लेमडा डी बाई डी। अब what is lambda, what is D, what, what is small D. तो देखिए डी जो है वो हमारे सोर्स से, स्लिट से आप कह सकते हैं, अ, स्क्रीन की डिस्टेंस है कैपिटल डी, और लेमडा आप जानते हैं wavelength of the light, small D जो है वो स्लिट के बीच की डिस्टेंस है, ये दोनों स्लिट के बीच की। तो ये हो गया। इस तरीके से हम लोग fringe width निकालते हैं। इसका डेरिवेशन अगर आप देखना चाहते हैं तो young double slit experiment वाली वीडियो जरूर देखिए। I hope fresnel biprism आपको अच्छे से क्लियर होगा। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.